Hello and welcome to Shomish App YouTube channel. आज हम बहुत ही एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि हर तरह के एग्जाम्स में जो, जो आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स है उसके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि इसमें हम लोग ministersoftripura के बारे में बात करेंगे। इस तरह का videos related to GK, current affairs, history, geography, constitution, political science, English, हर तरह का even job notification related videos आपको सबसे पहले इसमें मिलने के लिए प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आगे बढ़ते हैं और क्विकली गो थ्रू करते हैं। हम अगर चीफ मिनिस्टर का बात करेंगे, चीफ मिनिस्टर ऑफ कोर्स आप लोगों को सबको पता होगा डॉक्टर मानिक साहा है। ओके, डॉक्टर मानिक साहा है चीफ मिनिस्टर। उन्होंने 2022 से, आ, चीफ मिनिस्टर का जो पोजीशन है वो संभाल के रखे हैं। अभी फिर से उन्होंने चीफ मिनिस्टर का जो, आ, पोजीशन है वो लिए हैं। पहले वो ट्वेल्थ चीफ मिनिस्टर थे Tripura के। अभी अगर बात करेंगे, आम, doctor Manik Saha thirteenth chief minister of Tripura है। उन्होंने जो रेस्पॉन्सिबिलिटीज लिए हैं वो mainly home, health and family welfare as well as PWD और बाकी जो भी डिपार्टमेंट रिमेनिंग है जो कि दूसरे को असाइन नहीं किया गया है, वो भी जो डिपार्टमेंट्स है वो सारे doctor Manik Saha honourable chief minister of Tripura के अंडर में होगा। अगर हम आगे जाएंगे तो हम अगर हमारे मिनिस्टर का लिस्ट शुरू करेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ बोलना जरूरी है। इसमें 8 मिनिस्टर का, आ, डिक्लेरेशन हुआ है, 3 मिनिस्टर का अभी तक वैकेंसी है। उसमें से 4 जो मिनिस्टर है वो पहले भी मिनिस्टर थे, कुछ और डिपार्टमेंट में डिपार्टमेंट वगैरह चेंज हुआ होगा, बट वो, आ, सारे पहले भी मिनिस्टर थे। अभी जो 4 है वो कम्प्लीटली न्यू मिनिस्टर्स है, उसमें से 3 कम्प्लीटली न्यू एमएलएज है। वो सारे चीज़ें हम स्टेप बाय स्टेप बात करते रहेंगे। अगर मैं, आ, रतन लाल नाथ ऑनरेबल मिनिस्टर की बात करूंगा तो उन्होंने एक्चुअली मोहनपुर जो कॉन्स्टिट्यूशनसी है उधर से, अ, मतलब विन करके अभी मिनिस्टर बने हैं। तो इनका अगर अभी जो रेस्पॉन्सिबिलिटी दिया गया उसका बात करेंगे, उनको power, agriculture and farmer welfare as well as election, ये सारे डिपार्टमेंट्स दिया गया है। अगर, अगर बात करेंगे हम प्रणजीत सिंह रॉय के बारे में, उन्होंने एक्चुअली राधा किशोरपुर जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है जो कि उदयपुर में है और गोमती डिस्ट्रिक्ट से, आ, बिलोंग करते हैं, आ, ये Radha Kishorepur constituency, constituency, sorry for the mistake, so उधर से, आ, विन करके उन्होंने अभी फिर से मिनिस्टर बनने का उनको मौका मिला है। और जो उनको रेस्पॉन्सिबिलिटी मिला है वो है finance, planning and coordination as well as information technology. Okay, ये सारे, आ, जो डिपार्टमेंट्स है वो, आ, ऑनरेबल मिनिस्टर को मिला है। अगर आ, मिस्टर सुशांत चौधरी के बारे में बात करेंगे तो उन्होंने पहले भी ऑफ कोर्स मिनिस्टर थे, तो वो मजलिशपुर जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है उधर से जीत के अभी फिर से मिनिस्टर बने हैं और उनको जो सारे डिपार्टमेंट्स दिया गया उसमें से एक है food, civil supplies as well as consumer affairs है। ओके, और दूसरा जो है ट्रांसपोर्ट है और एक है टूरिज्म। ओके, अगर हम आगे जाएंगे तो और एक मिनिस्टर है ऑनरेबल मिनिस्टर संतना चाकमा, तो उन्होंने एक्चुअली पेचारथल करके एक कंस्टिट्यूएंसी है उधर से विन करके फिर से मिनिस्टर हुए। पहले भी मिनिस्टर थे, पहले कुछ और डिपार्टमेंट्स देखते थे, अभी, अभी कोई और डिपार्टमेंट देखेंगे, मगर पहले भी थे। तो अभी क्या अगर रेस्पॉन्सिबिलिटी का बात करेंगे, उनको मिला है industries and commerce, okay, and jail as well as welfare of OBCs. Okay, अगर हम आगे जाएंगे तो ऑनरेबल मिनिस्टर श्री टिंकू रॉय के बारे में हम बात करेंगे। वो एक्चुअली पहला मतलब फर्स्ट टाइम टाइमर एमएलए है एज वेल एज मिनिस्टर भी बन चुके हैं। ये बहुत बड़ा चीज़ है, इसमें से चार ऐसे ही लोग मिलेगा जो पहले बार मिनिस्टर बने हैं, उसमें से एक है जो सेकंड एमएलए है। तो इनको जो सारे डिपार्टमेंट्स मिला है उसमें से एक है youth affairs and sports, social welfare and social education as well as labour department. Okay, हम थोड़ा सा आगे जाते हैं, इसमें दूसरा जो एक इम्पॉर्टेंट नाम आएगा जो कि first time MLA as well as minister है। ओके, उनका नाम है श्री विकास देवबर्मा, ऑनरेबल मिनिस्टर। तो उनको जो सारे रिस्पॉन्सिबिलिटी मिला है, उससे पहले एक चीज़ बोल देते, उन्होंने एक्चुअली कृष्णपुर कॉन्स्टिट्यूएंसी से जीत के अभी एमएलए बने हैं। तो उनको जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज मिले हैं वो सारे हैं tribal welfare, handloom, handicrafts and sericulture as well as statistics department. Okay, अगर हम आगे जाएंगे तो श्री सुधांशु दास ऑनरेबल मिनिस्टर, उन्होंने एक्चुअली फटिक रॉय जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है उधर से जीते हैं और उनके बारे में अगर बात करेंगे उनको जो रेस्पॉन्सिबिलिटीज मिले हैं वो है welfare of scheduled caste, okay, animal resource development as well as fisheries. हम अगर लास्ट मिनिस्टर के बारे में बात करेंगे इसमें, इस लिस्ट में एक्चुअली, तो Shri Shukla Charan Noatia, who is again a first time MLA as well as minister. Okay, he has owned from Julaibari constituency. Okay, so the responsibility which are given to uh, Mr. Shukla Charan Noatia, honorable minister, are Cooperation department, tribal welfare, okay, as well as welfare of minorities. तो ये है जनरल जो, आ, समरी है about all the ministers of Tripura. तो आशा करता हूँ ये सारे, आ, जो डिटेल्स है ये आपको बहुत काम आएगा और एग्जाम में हेल्प करेगा। प्लीज़ आपको इस तरह का वीडियो अगर तुरंत चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ओके। और साथ में Shomish App ऑफकोर्स इंस्टॉल कर लीजिएगा। बहुत सारे free of cost, come, complete free of cost चीज़ें हैं उसमें, चाहे वो मॉक टेस्ट हो, current affairs हो, आ, live test, job notification, different types of चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट आपको कंटिन्यूसली मिल जाएगा। Thank you very much for watching this video.